Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम डीमन किंग सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, लोग डिस्कस कर रहे होते हैं मीटिंग में कि लाइक उस इंसान का कुछ कर भी नहीं सकते क्योंकि उसके पास इतनी ताकत है कि वो पूरी कंट्री की किस्मत को अपने हाथों पे रखता है। उसके पास काफ़ी ज़्यादा अनलिमिटेड पावर रहता है। एपिसोड नंबर थ्री की स्टार्टिंग होती है, हमें नूरी दिखाई देती है जो कि कपड़े सेट कर रही होती है और बोल रही होती है कि मेरे को कपड़े भी खुद ब खुद ही धोने पड़ेंगे। वो क्लोथ देखती है और बोलती है कि इसके कपड़े तो सारे सेम ही हैं, प्लानिंग ब्यूरो का तो कोई सेंस ही नहीं है, सेम ही कपड़े कैसे दे दिए उन्होंने। फिर नूरी जाती है मास्टर के पास और बोलती है मैं तुम्हारे लिए कपड़े ले आई हूँ, तुम नहा के कपड़े डाल लो। फिर वो कुछ ज़्यादा हैरान हो जाती है क्योंकि वेल टाइहुंग ने कपड़े नहीं डाले होते हैं। टाइहुंग बोल रहा होता है कि तुम इतने जोर से क्यों चिल्ला रहे हो। नूरी बोल रही होती है मास्टर तुम नंगे आगे बाहर, यहाँ पे तुम्हारे क्लोथ्स हैं वो रख के वहाँ से शायद भाग जाती है, मतलब उसके पास पकड़ाती है और वहाँ से जल्दी से भाग जाती है। टाइहुंग सोच रहा होता है कितनी ज़्यादा बेवकूफ़ है ये। फिर हमें बाहर का सीन दिखाया जाता है, वो बाहर बैठे होते हैं। नूरी सोच रही होती है कि काफ़ी टाइम हो गया ये चुपचाप ही बैठा हुआ है बिना कुछ बोले, ये काफ़ी ज़्यादा खाली खाली फील कर रहा होगा अपने अंदर क्योंकि रिवेंज के बाद जो इसने लिया है। नूरी को याद आता है कि चीफ ने बोला होता है कि नूरी प्लीज़ अपने लॉर्ड को तुम शांत रखना, मैं भीख मांगता हूँ तुम्हारे सामने। नूरी सोच रही होती है कि मैं अपने मास्टर को कैसे अच्छा फील कराऊं, देखने से अपसेट लग रहे हैं। फिर उसे कुछ आइडिया आता है, वो बोलती है कि मास्टर हम शॉपिंग करने क्यों नहीं जाते हैं। टाइहुंग बोल रहा होता है शॉपिंग। नूरी बोलती है कि चलो तुम्हारे लिए कुछ अच्छे कपड़े खरीदते हैं और मुझे भी कुछ सामान खरीदना है। टाइहुंग बोलता है कि ठीक है अच्छा ये चलो शॉपिंग करने चलते हैं। नूरी बोलती ठीक है मैं जल्दी से तैयार होके आती हूँ। टाइहुंग बोल रहा होता है पर एक प्रॉब्लम है। नूरी बोलती क्या प्रॉब्लम? वो सोच रहा होता है, मतलब सोच रही होती है कि क्या प्रॉब्लम होगी, क्या मास्टर करना नहीं चाहते हैं या फिर मैं मेरे साथ नहीं करना चाहते हैं। टाइहुंग बोल रहा होता है मेरे पास पैसे नहीं है। नूरी सोच रही होती है हाँ अगर पैसे की बात करें तो पैसा तो अभी आया नहीं है। नूरी बोल रही होती है क्या मैं थोड़ा पैसा दूँ तुम्हें। टाइहुंग बोलता है एक लॉर्ड जो होता है वो पैसा किसी से उधार नहीं लेता है, वैसे अपने डायमेंशनल पॉकेट को ओपन करता है और एक बहुत बड़ा क्रिस्टल बाहर आ जाता है। वो बोल रहा होता है अगर मैं इस चीज़ को यहाँ पे बेचूं तो काफ़ी पैसा मिल जाएगा। फिर वैसे चले होते हैं। नूरी बोल रही होती है कि ये एक एक्सचेंज मार्केट है जिसे नेशनल इंटेलिजेंस सर्विस चलाती है। ये एक ऐसी जगह है जहाँ पे तुम खरीदो और बेच सकते हैं चीज़ों को, मैजिक स्टोन को, जो कि तुम्हें एनिमीज को मार के मिलती हैं। ब्यूरो के लोग नहीं पर जो मेंबर्स हैं अवेकनर एसोसिएशन के वो भी यहाँ पे चीज़ें बेचते और ख़रीदते हैं। अगर तुम जेम्स के बारे में करना चाहते हो बेच और खरीद तो तुम वहाँ पे जा सकते हो। वो एक लड़की के पास जाता है, वो लड़की बोल रही होती है कि एक्सचेंज मार्केट में मैं तुम्हारा welcome करती हूँ, किस तरीके के जेम को तुम बेचना चाहते हो, पहले तुम्हें हमें दिखाना पड़ेगा कि तुम्हारा क्रिस्टल कौन सा है क्योंकि हमें मेजर करना पड़ता है। टाइहुंग बोल रहा होता है ये है वो, मतलब वो दिखा देता है। तो वो जो लड़की होती है वो कुछ ज़्यादा हैरान होकर बोल रही होती है क्या तुम थोड़ा टाइम वेट करोगे। वो फिर ऐसे अपने सीनियर को पूछती है कि मिस्टर पार्क कोई यहाँ पे जेमस्टोन को बेचने के लिए आया है। वो इंसान बोल रहा होता है कि तंग मत करो मुझे, अगर उसका लेवल टू या फिर उससे कम है खुद ब खुद ध्यान रखो।
वो लड़की बोल रही होती है जैम ये नॉर्मल साइज़ का नहीं है। पार्क बोल देता है कि उन्हें अंदर आने दो। वो सोच रहा होता है कितना ही बड़ा होगा। फिर ऐसे नूरी बोल रही होती है कि हेलो मैं नूरी हूँ नेशनल इंटेलिजेंस सर्विस से। पार्क बोल रहा होता है हाँ मैं पार्क सुन हूँ सेल डिवीज़न थ्री से। वो सोच रहा होता है कि अब ये इंसान कौन है, मैंने उसे बोला हुआ था कि जेमस्टोन को यहाँ पे लाना है, ये लड़का कौन बैठा हुआ है, ये तो बिल्कुल ही एक बेवकूफ़ सा इंसान लग रहा है। नूरी बोल रही होती है कि मास्टर ने जेम दिखाते हैं। पार्क सोच रहा होता है कि जो एक्सचेंज की रेपुटेशन है वो काफ़ी ज़्यादा गिर जाएगी अगर इस तरीके के इंसान यहाँ पे घूमेंगे तो। वेल कपड़ों के रिलेटेड बोल रहा होता है टाइहुंग को ऐसा। टाइहुंग क्रिस्टल फेंक देता है आगे की तरफ। पार्क काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और सोच रहा होता है कि ये ये तो मैजिक स्टोन है, मैं बिलीव नहीं कर सकता हूँ कि इतनी बड़ी चीज़ भी होती है, इसका लेवल क्या है। टाइहुंग बोलता है तो तुम कितना दोगे? पार्क बोलते मुझे माफ़ कर दो, इतना बड़ा मैजिक स्टोन मुश्किल है अभी हमारे लिए इसे खरीदना, हमें नेशनल लेवल बजट चाहिए इसके लिए। टाइहुंग बोल रहा होता है अच्छा। वो उस क्रिस्टल को ऐसे अपने हाथों से तोड़ देता है और टुकड़े कर देता है उसके। वो एक छोटा सा क्रिस्टल पार्क के पास फेंकता है और पूछता है कि आप बताओ अब कितनी कॉस्ट है इसकी। पार्क सोच रहा होता है कि क्या कब से कोई मैजिक क्रिस्टल को इतनी आसानी से तोड़ने लग पड़ा, और ये जिसने अभी मेरे पास दिया ये भी बड़ा है, एटलीस्ट इसकी कीमत बिलियंस में है। पार्क बोल रहा होता है कि हम खरीद सकते हैं पर मेरे को फंड चाहिए इसे अभी खरीदने के लिए, तो तुम्हें थोड़ा बहुत वेट करना पड़ेगा, ये प्रॉब्लम है। टाइहुंग बोल रहा होता है कि तुम्हारा जो एक्सचेंज मार्केट है वो सबसे बड़ा है कोरिया में, तुम एक छोटे से जेमस्टोन को भी खरीद सकते हो, मैं काफी ज्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ। पार्क सोच रहा होता है क्या ये मेरे को नीचे दिखा रहा है। नूरी बोलती है कि हमें अभी पैसा चाहिए, क्या तुम थोड़ा बहुत भी नहीं दे सकते हो अभी? नूरी बोल रही होती है कि मेरे को पता है कि जो प्लानिंग ब्यूरो है वो अलाउडेड है जेम्स खरीदने के लिए ओरिजिनल वैल्यू से कम प्राइस में, तुम काफी ज्यादा पैसा कमाओगे इससे अगर तुम इन्हें खरीदोगे तो, पर तुम ये भी नहीं करना चाहते हो। पार्क सोच रहा होता है हाँ ये सच है। नूरी बोल रही होती है कि एक बिलियन, अगर तुम हमें एक बिलियन ऐसे दे दोगे अभी अभी तो हम एक्सेप्ट कर लेंगे उसे। पार्क सोच रहा होता है कि ये प्लानिंग ब्यूरो के अगेंस्ट में बार्गेन कर रहे हैं, कितनी ज़्यादा बेवकूफ़ी है ये। वो फिर ऐसे हाँ कर देता है एक तरीके से, क्योंकि उसे टाइहुंग से डर लग रहा होता है। वो सोच रहा होता है कि ये तो एक वाइल्ड बीस्ट की तरह ही है। फिर ऐसे टाइहुंग के अकाउंट में पैसे आ जाते हैं। नूरी बोलती है कि ठीक है चलो शॉपिंग करने चलते हैं, चलो पहले कपड़े देखते हैं मास्टर तुम्हारे लिए। वो फिर ऐसे चले होते हैं। हमें पार्क द्वारा दिखाई देता है, वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है। वो सोच रहा होता है कि उनकी इतनी हिम्मत, उन्होंने मेरा फ़ायदा उठाया, असली पैसे की पावर मैं तुम्हें दिखाऊंगा। वो फिर किसी इंसान को फ़ोन करता है और लाइक एक तरीके से सुपारी दे देता है कि तुम्हें उन्हें सबक सिखाना है। फिर ऐसे में कुछ टाइम के बाद आसमान में एक गेट की ओपनिंग भी दिखाई देती है, पर उस टाइम पे टाइहुंग और नूरी ऐसे घूम रहे होते हैं। नूरी बोल रही होती है चलो उस तरफ चलते हैं। टाइहुंग बोलता है तुम खरीद सकते हो जो तुम खरीदना चाहते हो, पहले मुझे कुछ चाहिए नहीं। नूरी बोल रही होती नहीं हम तुम्हारे लिए आए हैं मास्टर यहाँ पे। वो उसे खींच के ले चलती है और बोल रही होती है कि तुम्हें कपड़े लेने हैं अच्छे से। वैसे अपने आप को डीमन रेलम में फील कर रहा होता है, सोच रहा होता है कि जितना ज़्यादा मैं ध्यान दे रहा हूँ उतना ज़्यादा मेरे को अलग फील हो रहा है, जितना ज़्यादा मैं तुम्हें ऑब्जर्व कर रहा हूँ उतना ज़्यादा मुझे तुम अलग से इंसान लग रहे हो। वो एक तरीके से खुश होता है नूरी के साथ। वो एक जगह पहुंच जाता है और पूछ रहा होता है कि तुम मुझे बता सकते हो क्या तुम्हें स्पेसिफिक खरीदना है, मतलब एक तरीके से वो क्लोथ्स ट्राई कर रहे होते हैं। लास्ट में टाइहुंग एक सूट खरीद लेता है। टाइहुंग को वो सूट फिट नहीं आ रहा होता, मतलब उसे अच्छा नहीं लग रहा होता एक तरीके से, पर वो नूरी से पूछता है और नूरी हाँ कर देती है उस चीज़ को खरीदने के लिए। वो बोलती है कि तुम काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हो इसमें, मैं वेट नहीं कर सकती हूँ सभी को बताने के लिए कि तुम मेरे मास्टर हो। फिर वो वहाँ से चल पड़ते हैं। नूरी बोलती है कि तुमने चेक नहीं करना है इसे मिरर में। टाइहुंग बोलते है कोई ज़रूरत नहीं, तुमने बोला मैं अच्छा लग रहा हूँ तो ये मैटर करता है, चलो अब तो वो खरीदते हैं जो तुम्हें चाहिए। ये देख के नूरी कुछ ज़्यादा खुश होती है और सोच रही होती है मास्टर मुझे लगता है कि तुम्हें ये पसंद आया, मुझे भी ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। टाइहुंग बोल रहा होता है कि ऐसे काम पो मत और चल दो, जल्दी से चलते हैं। नूरी बोलती ठीक है। फिर ऐसे ही नूरी भी कपड़े खरीदने लग पड़ती है, वो खाना वगैरह खाते हैं, ऐसे घूम फिर रहे होते हैं, एंजॉय कर रहे होते हैं काफ़ी ज़्यादा। तभी जो पूरी बिल्डिंग होती है वो शेक करने लग पड़ती है क्योंकि वो जो पहले गेट दिखाई देता है वो ओपन होने लगा होता है। नूरी बोल रही होती है मास्टर ये, टाइहुंग बोलता है कि हाँ गेट ओपन हो गया है, एक इस तरीके से जो मैंने कभी पहले देखा ही नहीं था, ये काफ़ी ज़्यादा अजीब है। नूरी बोल रही होती है कि इतना बड़ा गेट बिना किसी वार्निंग से ओपन हो गया। वो काफ़ी ज़्यादा डरी होती है और सोच रही होती है एक अननोन गेट, एक अननोन गेट तभी आता है जब बहुत खतरनाक दुश्मन आने वाला होता है, एक अलग से मॉन्स्टर आ रहा होता है नीचे। टाइहुंग बोलता है कि देखने से ऐसा लग रहा है कि एक ऐसा दुश्मन इससे बाहर आने वाला है जो कि इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है जो तुमने कभी भी ज़िंदगी में कभी फेस ही नहीं किया है। जो मॉन्स्टर होता है उसके दोनों हाथ हमें बाहर निकले हुए दिखाई देते हैं। नूरी ऐसे कांटेक्ट करती है कि लाइक ऐसे ऐसे, मतलब वो बता देती है अननोन गेट के बारे में। तब जो मॉन्स्टर होता है वो बाहर आने वाला होता है। टाइहुंग उसे बाहर आने के लिए बोल देता है। वो मॉन्स्टर अपने सर को लेके मतलब पूरे तरीके से बाहर आ जाता है। वो बहुत ज़ोर से रोर कर रहा होता है और पूरी जो धरती होती है वो हिल रही होती है। नूरी इन्फॉर्म ही कर रही होती है, लोग भाग रहे होते हैं वहाँ से। जो डिपार्टमेंट के लोग होते हैं वो ऐसे बार बार आवाज़ें लगा रहे होते हैं, पर काफ़ी ज़्यादा हलचल मची होती है तो नूरी रिप्लाई नहीं कर पाती। फिर नूरी बोल देती है कि हाँ हम डिपार्टमेंट स्टोर के बाहर हैं, एनिमी आ गया गेट के बाहर। ये अच्छी बात है कि मास्टर यहाँ पे और हम सिटीजन्स को यहाँ से लेके जा रहे हैं। डिपार्टमेंट के लोग बोलते हैं कि ठीक है हम लोगों को भेजते हैं जल्दी से। नूरी बोल रही होती टाइहुंग को कि मास्टर हेल्प आ रही है, हमें लोगों को यहाँ से लेके जाना है। टाइहुंग ऐसे स्माइल कर रहा होता है ओपोनेंट को देख के। वो सोच रहा होता है कि ये तो ड्रैगन बीस्ट है, ये काफ़ी ज़्यादा घमंडी और पागल किस्म की स्पीसीज होती हैं, ये बचपन से काफ़ी ज़्यादा ताकतवर होते थे। जो ड्रैगन मैंने डीमन रेलम में लड़े थे वो स्ट्रॉन्गेस्ट क्रिएचर थे वहाँ के। मैंने उसकी गर्दन को फाड़ दिया था और क्योंकि वो मेरी बात नहीं सुन रहा था वहाँ पे। अब टाइम दोबारा आ गया है, किसी के साथ तो मैं लड़ूंगा जिसमें मेरे को मजा आएगा। वो अपनी ऐसी एनर्जी को रिलीज कर रहा होता है, सोच रहा होता है हाँ कोई ऐसा जो आसानी से नहीं टूटेगा अगर मैं अपनी पूरी ताकत लगा दूं उसके खिलाफ में तो। नूरी ऐसे टाइहुंग को दोबारा आवाज़ लगाती है। टाइहुंग होश में आ जाता है। नूरी ऐसे रोते हुए बोल रही होती है कि मास्टर प्लीज़ प्लीज़ लोगों को बचाओ। टाइहुंग रुक जाता है और देख रहा होता है साइड में एक बच्ची रो रही होती है काफ़ी ज़्यादा। टाइहुंग होश में आ रहा होता है और उसे याद आता है कि लाइक उसे लोगों को बचाना है जो कि उसकी ग्रैंडमा ने बोला होता है। वो एक फ्लैशबैक में चला जाता है जिसमें वो सोच रहा होता है कि ये वर्ल्ड कुछ ज़्यादा ही कमज़ोर है। इस वर्ल्ड में ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो मेरी ताकत को सहन कर सकती है, ना ही मॉन्स्टर्स और ना ही लोग। ये वर्ल्ड कुछ ज़्यादा ही कमज़ोर है, कुछ ज़्यादा ही कमज़ोर। ये एक ऐसा किला है जो कि सैंड से बना हुआ है और जिसमें चींटियां भरी हुई हैं और ये मेरे को काफ़ी ज़्यादा तंग करती है चीज़। Demon World में सिर्फ एक ही रूल था कि जो स्ट्रॉन्ग होता है वो कमज़ोर को खाता है, कमज़ोर कुछ नहीं कर सकता। दया दिखाना बुरी चीज़ होती थी, एक तरीके से बेवकूफ़ी करते थे जो दया दिखाते थे। इसी वजह से मैं सौ साल से ज़्यादा जिया। पर ये जो छोटा सा वर्ल्ड है ये उस लो को तोड़ता है। इस वर्ल्ड में रहूँगा तो मुझे अपनी पावर दबा के रखनी पड़ेगी और यहाँ पे कंफर्टेबली मतलब अनकंफर्टेबली रहना पड़ेगा। ताइहुंग बोल देता है कि बस करो, काफ़ी हो गया, ये मेरा पहला ओपोनेंट है जो मैं इतने ज़्यादा सालों में फेस कर रहा हूँ, कोई मुझे रोक नहीं सकता। वो ऐसे अपनी एनर्जी को रिलीज कर रहा होता है और बिजर्क ही जाने वाला होता है। तभी नूरी द्वारा टाइहुंग को आवाज़ लगाती है। टाइहुंग पीछे मुड़ता है नूरी की तरफ। नूरी बोल रही थी प्लीज़, वो द्वारा ऐसे ही गिड़गिड़ा के बोल रही होती है कि लोगों को बचाओ। जो ड्रैगन होता है वो काफ़ी ज़ोर से रोर करता है। नूरी बोलती है कि जो डिपार्टमेंट स्टोर है वो टूटने वाला है। वो अपनी स्पोर्ट्स को निकाल लेती है और सोच रही होती है क्या मैं इन सभी पीसीस को तोड़ सकती हूँ। वैसे अपनी स्वॉर्ड को यूज़ कर रही होती है, जितने भी स्टोन्स नीचे गिर रहे होते हैं उन्हें तोड़ रही होती है ताकि लोग बच जाएं। पर कुछ स्टोन्स बच जाते हैं और बच्चों के ऊपर नीचे गिरने लगे होते हैं। वो सोच रही होती है कि नहीं मैं सभी को रोक नहीं पाई हूँ। वो दबने वाले होते हैं। तभी टाइहुंग अपने मैजिक को यूज़ करता है और उन स्टोन्स को रोक देता है वहीं पे और डिस्ट्रॉय कर देता है और वो बच जाते हैं। टाइहुंग बोल रहा होता है नूरी को कि सभी लोगों को यहाँ से लेके चलो। वो अपनी मैजिक को रिलीज कर रहा होता है काफ़ी ज़्यादा। वो सोच रहा होता है, मतलब बोल रहा होता है कि मैं उस पॉइंट को जान गया हूँ जहाँ पे मैंने एक तरीके से सभी को इग्नोर किया और अपने साथी को भी। मैं एक बेकार का तुम्हारा लोड नहीं बनूंगा। नूरी बोल रही होती शुक्रिया और वहाँ से चल पड़ती है। वो एक तरीके से खुश भी होती है। वो सभी लोगों को बोल रही होती है कि सुनो मेरी बात, यहाँ से चल पड़ते हैं। वो रास्ता दिखा रही होती है। टाइहुंग सोच रहा होता है कि अपने साथी के लिए जो मेरा अच्छे से ख्याल रखती है, कुछ सेकंड की लेबर मेरे को ज़रा भी दुख नहीं पहुंचाएगी। वो ऊपर ड्रैगन की तरफ देख के बोल रहा होता है पर मेरे को ये चीज़ पसंद नहीं है जो कि मेरे सर के ऊपर है। टाइहुंग के पीछे ऐसे विंग्स आ जाते हैं डीमन वाले और वो ऐसे हवा में होता है। जो ड्रैगन होता है वो पूरे तरीके से बाहर नहीं आया होता। टाइहुंग बोल रहा होता है कि ऐसा लग रहा है कि तुम फंसे हुए हो। ड्रैगन भी टाइहुंग की तरफ देखता है। टाइहुंग बोलता है मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ। वो ड्रैगन के सिंग को पकड़ता है और उसे बाहर की तरफ खींच रहा होता है। वो उसे एकदम से खींच के नीचे की तरफ फेंक देता है। सभी काफी ज्यादा हैरान होते हैं, लोग भी काफी हैरान होते हैं, नूरी भी। टाइहुंग बोल रहा होता है कि यहाँ पे हम आसानी से लड़ सकते हैं, हमें कोई तंग नहीं करेगा। वो जल्दी से जा रहा होता है ड्रैगन की तरफ काफी ज्यादा स्पीड में। मतलब उसने ड्रैगन नीचे नहीं फेंका होता, उसने ड्रैगन ऊपर आसमान में उड़ा दिया होता है। वो अर्थ के बाहर पहुंच गए होते हैं। ड्रैगन जैसे ही स्पेस में पहुंचता है वो यहाँ वहाँ देख रहा होता है कि वो कहाँ पे पहुंच गया। टाइहुंग बोल रहा होता है क्या तुम जाग गए हो, अब हम यहाँ पे हो तो यहाँ पे हमें कोई भी नहीं रोकेगा, अपनी पूरी ताकत लगा के लड़ो मेरे साथ, तुम ऐसे ड्रैगन लग रहे हो देखने से कि जिसने काफ़ी ज़्यादा टाइम ज़िंदगी जी है। मैं ये होप करता हूँ कि तुम मेरे को बेवकूफ़ नहीं बनाओगे और अच्छे से लड़ोगे मेरे साथ। वो जो ड्रैगन होता है वो टाइहुंग की तरफ रोड करता है। टाइहुंग हैरान हो जाता है। उसे एक तरीके से इन्फॉर्मेशन पता लग जाती है ड्रैगन की, जो कि उसका नाम होता है टेराक्लो कैरोस, जो कि एक वॉरियर ड्रैगन होता है और उसकी एज है सात हज़ार नौ सौ तीस साल और वो सूरा रैलम को बिलोंग करता है। और बाकी उसके कुछ कुछ टाइटल्स हैं। वो सोच रहा होता है ये क्या चीज़ है। उसकी उसे स्ट्रेंथ भी दिखाई दे रही होती है जो कि फिफ्टी थ्री हंड्रेड होती है, स्पीड फिफ्टी टू हंड्रेड होती है, एच पी सेवेंटी एट हंड्रेड होती है, ऐसी रेजिस्टेंस और स्टेमिना भी होते हैं। उसे कुछ इन्फॉर्मेशन भी बताई जा रही होती है लाइक कि वो खुद को हार चुका था एक कॉन्ट्रैक्ट की वजह से, उसने सेवन रेलम्स के रूल तोड़े थे अपने कॉन्ट्रैक्ट की वजह से। टाइहुंग बोल रहा होता है कि इस ड्रैगन ने किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट बनाया था, इसने गिव अप कर दिया और इसने रूल्स तोड़ दिए सेवन रेलम के। वो कुछ हैरान हो रहा होता है क्योंकि ये कुछ गोडली चीज़ बताई जा रही होती है एक तरीके से। वो जो ड्रैगन होता है वो काफ़ी ज़ोर से रोर करता है और जो शॉक वेव होती है वो टाइहुंग से टकरा रही होती है। टाइहुंग सोच रहा होता है ये चीज़ मेरे को कुछ सही नहीं लग रही है। सो गाइस ये एपिसोड इतना था। अगर आपको नेक्स्ट देखना है तो लाता हूँ मैं कुछ दिनों में। लाइक कर दो अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लग रही है तो। मिलते हैं आपसे कुछ दिनों में, तब तक बाय।